दलितों के अधिकारों की चब चब बात होती है तब तब तेश में कोई न कोई ऐसी घटना होती है जो दलितों को लुक्सान पहुचाती है भीर्दंत्र दुवारा दलितों पर अत्याचार होते हैं मगर आजादी के समय से देखा जाए तो परत दर परत कई किस्से खुलते जाएंगे जहां मांसिक रूप से कठोड दलितों ने देश में कई कुर्बानिया दी है वही रामदास अठावले जो दलित वर्क के हितों की बात करते हैं उन्होंने मांग की है कि सेना में अनुसूचित जन्जाती और चाती के लोगों को अलक्षन दिया जाए इसके लिए अठावले ने बगायदा प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी से अपील की है केंद्रे मंत्री अठावले ने बताया कि सविधान निर्माता प्रभीम राव अंबेट कर कहते हैं कि हम सभी को देश की सेवा करनी चाहिए इसके आगे उन्होंने सभी नौजवानों से भारतिय सेना जोईन कर देश की सेवा करने की बात की अब हो नहो दलितों को सेना में भरती होने के लिए आरक्षन देने की बात की जा रही है क्या पता आने वाले समय में चमार रेजिमेंट को वापसी सेना में पहचान दी जाए अब आप सोच रहे होंगे कि चमार रेजिमेंट आखिर है क्या दरसल दुदिय विश्वीत के समय अंग्रेज सरकार ने थल सेना में चमार रेजिमेंट बनाई थी जो 1943 से 1946 तक अस्तित्तु में रही दलितों के कल्यार से जुड़े संगठोनों और चाटव का दावा है कि वीर चमार रेजिमेंट को अंग्रेजों ने प्रतिबंदित कर दिया था अंग्रेजों ने चमार रेजिमेंट को अजाद हिंद फौच से मुकाबला करने के लिए सिंगापूर भेजा इस रेजिमेंट का नेतरुत कैप्टेन मोहललाल कुरिल ने किया था जहां कैप्टन कुरिल ने देखा कि अंग्रेज चमार रेजिमेंट से सैनिकों के हातों अपने ही देशवासियों को मनवा रहे हैं उन्होंने चमार रेजिमेंट को आइने में शामिल कर अंग्रेजों के खिलाफ यूद करने का निड़ने लिया इसके बाद अंग्रेजों ने 1946 में चमार रेजिमेंट पर प्रतिबंद लगा दिया अंग्रेजों से युद के दोराँ चमार रेजिमेंट के सैकडो सैनिक ने अपने प्राणों के आहुती दी कुछ मयान मार तो कुछ थाइलेंड के जंगलों में भटक गए जो पकड़े गए मौत के घाड उदार दिये गए कैप्टन मोहनलाल कुरील को भी युद बंदी कर दिया गया जिन्हें आजादी के बाद रिहा कर दिया गया था चमार रेजिमेंट से तीन साल अस्तित में रही थी अब सेना में इस रेजिमेंट की बहाली के लिए पहली बार कानूरी रडाई शुरू हो चुकी है इसकी मांग को लेकर होने वाली कुछ प्रदशनों की खबरों पर राश्ट्री अनुसूची जाती आयोग ने संग्यान लिया है आयोग के सदस्य इश्वर सिंग ने रक्षा सचीफ को नोटिस बेजा है दलितों का यह बड़ा मामला पहली बार इस तरफ पर उठाया जा रहा है इश्वर सिंग ने मीडिया से बाच्चीत में कहा कि आज ही सरकार को नोटिस भेज कर जवाब मांगा गया है आखिर इस रेजिमेंट को किन कारणों से बंद किया गया आपको यह भी बता दे कि चमार रेजिमेंट और उसके बहादुर सैनिकों के विद्रोह की कहानी उनी की जुबानी नामा किताब के लेखक सतनाम सिंग जेन्यू के इस रेजिमेंट पर शोट कर रहे हैं सेंग ने मीडिया से बातचीत में बताया कि इस रेजिमेंट के तीन सैनिक अभी भी जिन्दा है इसके सैनिक रहे चुन्नी लाल हरियाणा के महंद्रगड जोगी राम भिवानी और धर्म सेंग सोनी पत्के रहने वाले हैं तीन महा पहले जेन्यू के मौडन हिस्ट्री डिपार्टमेंट में रेजिस्ट्रेशन हुआ है इसका विशय ब्रिटिस्ट कालीन भारतिय सेना की सन्रचना में चमार रेजिमेंट पर एक एतिहासिक अध्यान है यह रेजिमेंट भी उतनी ही बड़ी थी जितनी और जातियों के नाम पर पनी रेजिमेंट है ऐसे में कई सवाल उठते हैं कि आखिर क्या चमार रेजिमेंट की वापसी होगी? क्या तलितों का उनका अधिकार मिलेगा? पिर रपोर्ट निशन टाइप